यमना नगर में जहरेली शराफ से हुई मोत के मामले पर भाजपा प्रदेश अजख्ष एमसान सथ कुरूपशेतर लोगसभा नाइप सिंग सेडी ने कहा कि दो लोगों को पुलीस ने गिरफतार भी किया है ये बड़ा ही दुर्बागेपुर्ण मामला है और जो भी लोग दोशी होंगे उनके उपर कारवाई की जाएगी जब उनसे पूछा गया कि यमना नगर में जहरेली शराफ से हुई मोत के मामले में कॉंगरस और जेपी के निताओं का नाम आ रहा है तो उन्होंने कहा कि दो को पुलीस ने गिर्फतार किया है और जो भी दोशी होगा उन्हें बक्षा नहीं जाएगा ऐसे लोगों को किसी भी कीमत पर बक्षा नहीं जाएगा जिससे मानवता का नुकसान हो वहीं पराली जलाने के मुद्दे पर भाच्पा प्रदेश अदेक्ष नायप परनाली का परदूशन बरता ही जा रहा है आज पंजाब के अंदर ना पराली जलाने के लिए कोई सुईधा नहीं दे रही है जबकि इसके विप्रीत हर्याणा परदेश में पराली प्रबंदन बड़े पेमाने पर किया जा रहा है और आपकी बार हर्याणा परदेश में बहुत कम मात्रा में किसानों ने प्राले जलाई है। जहां जहां भी मैं जा रहा हूँ आगे भड़ करके अपने मेटे भाई को अशीरवाद देने के लिए बड़ी संख्या के अंदर आ रहा है। दिपावली का भी महापरव है और आने वाले ये दिन है जो ये परवों के दिन है। चाहे भगवान विशव कर्मा जयनति का हो चाहे भई या दूजगा हो ये सब महापरवों की मैं सभी अपने लोक सभा कुछेतर निवासियों को, हर्याना पर देशवासियों को, देशवासियों को, इन परवों के बहुत बहुत बधाई और सुबकामनाय देता हूं, ये परव सभी के लिए मंगल मैं हो, ऐसी भगवान सी दिर्धाम से प्राथन करता है। यमना नगर के अंदर एक दर्जन लोग जहरीली सराब से मौत हो गई, उस पर क्या हो खएंगे ये विश्यकल जिद्धान के अंदर आया था, और उसकी जांच में हो रही है, जो भी उसके अंदर दोस्य होगा, उसके खलाफ कारवाई है, दो लोग उसके अंदर रेस्ट भी क उसके अंदर दोस्य होंगे, वो बक्सेंगे नहीं, उनके खलाफ कारवाई होगी, मनहर लाल जी की सरकार है, और ऐसे लोगों को बक्सने का कोई स्वाल नहीं, जिससे मानुवता को नुक्सान है, पराली के मुद्धे पर पंजाब, ज्यादा पादामी दोनों दोनों देश चाहे और बिलर की है, चाहे और ट्रेक्टर की है, ड्रेक्टर के उपर भी सबसीड़ी देखर के किसानों तक पहुंचाने का काम किया जा रहा है, और उससे अलग भी, अगर हमारा किसान वो प्राली ना जलाए, क्योंकि प्राली जलाने से उसकी स्वाय की इंकम भी कम हो जा करती है और आम लोगों को भी उसका नुकसान होता है वाई यू पॉलूशन के खारण से और मनोहर लाल जी ने इसको परदस्त काम किया है और केजरिवाल साथ तो पीछे भी बोलते थे कि ये पराली पंजाब के किसान जलाते हैं और वह धुआ दिल्ली के अंदर पंजाब से जलाता है उसके बाव दूद वहां के किसानों ने केजरिवाल साहीं को फोट दिया प्रतू केजरिवाल साथ उस व्वस्था को करने में नाकाम रहे हमारे यहां पर । व्यक्ति क्योंकि जब इतनी सुविदा सरकार दे रही है अगर कोई व्यक्ति इस परकार से प्राली को जलाता है तो परसासन उसके खलाफ करवाई खेटों के अंदर और वो उसने करना चाहिए क्योंकि केजरिवाल साब जूट की राजनीती करते हैं लोगों को गुम्रा करके वोट लेने का काम करते हैं आज उनके सामने हैं आज इदर उदर के आरोप तो वो लगाता है प्रन्तु काम करने में और उसको इंप्लिमेंट करने में वो बड़ा अंतर है वो बोल तो देता है मंच को पर खड़ा हो करके मैं ये करूँगा मैं वो करूँगा प्रंतु किया कुछ नहीं है अगर कुछ कियेगा तो पता चलेगा खाली लोगों को गुम्रा करें